नमस्कार दोस्तों, मैं परमात्मा आपके साथ एक बार फिर नया वाईफाई का वीडियो लेके आया, जो अपने अपने मोबाइल में आप आसानी से वाईफाई बना के दो तीन मोबाइल को आराम से कनेक्ट कर सकते हैं। हो सकता है आप दो मोबाइल यूज़ करते हैं, दोनों में डेटा यूज़ करते हैं तो एक मोबाइल से चलेगा। अपने कोई परिवार वाले को, अपने दोस्त को भी अपने मोबाइल से डेटा नहीं है तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो आइए आज सीखते हैं। पिछला वीडियो में मैंने आप लोगों को मैंने दिखाया हुआ है, मेरा ब्लूटूथ का वीडियो है, जो ब्लूटूथ से नेटवर्क में कनेक्ट करने का तरीका बताया था, उसमें बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते थे और गलत कमेंट बोलते थे बोलते थे सर तुम चूतिया बना रहे हो, ऐसे कर रहे हो। लेकिन वो भी फ़िलहाल सही था दोस्तों, और मैं कभी कोई भी वीडियो गलत नहीं बनाता। तो आइए देखते हैं दोस्तों, मैंने पहले से सेटिंग खोल के रखा हुआ है, जो आप अपने मोबाइल में देखते हैं थोड़ा ये जो न्यू मॉडल में अपडेट आया हुआ है एंड्रॉयड का, ये कुछ ऐसा स्क्रीन में आ रहा है जो पहले वाले जो मोबाइल हैं, एंड्रॉयड हैं, जिनका अपडेट नहीं है, उनमें थोड़ा अलग तरीका का है। तो कोई बात नहीं है दोस्तों, इसे आइए देखते हैं, सीखते हैं। इसमें अपने मोबाइल में कहीं पे भी सेटिंग में जाएंगे तो ज़्यादा कर अगर जो अपडेट हुआ है, न्यू मोबाइल है, सैमसंग सैमसंग वाले हैं या कोई भी है, अगर जो न्यू वर्जन यूज़ कर रहे हैं तो उसमें क्या होगा, आपका कनेक्शन में मिल जाएगा। कनेक्शन में जाएंगे और उसमें आप ये है, क्या नाम है, देखिए मोबाइल हॉट स्पॉट एंड टेथरिंग, ये देख रहे हैं। जैसा कि मैंने ब्लूटूथ भी, ब्लूटूथ से इंटरनेट चलाने के लिए भी मैं इसी टूल्स का यूज़ किया हुआ है, तो उसमें भी यही सिस्टम है। तो आज ये वाईफाई के बारे में हम बात करेंगे। तो कहीं पे भी अगर अपने मोबाइल में जैसे मान लीजिए कनेक्शन के अंदर नहीं आ रहा है और ये अभी hot spot, mobile hot spot and tethering है, अपने मोबाइल में कहीं भी देखेंगे, जैसे कि दूस कोई मोबाइल में मिल जाएगा, मोर नेटवर्क में जाएंगे तो उसमें ये मिल जाएगा। तो सेटिंग के अंदर, सेटिंग में कुछ ज़्यादा तो नहीं है, कहीं भी ढूंढ सकते हैं अगर जो आप कंफ्यूज हैं, नहीं खोले हैं, इस चीज़ से नहीं वाकिफ़ हैं, तो ये कहीं से भी ढूंढिए, मोर नेटवर्क में जाइए और आप आपका न्यू वर्जन है तो कनेक्शंस में जाएंगे तो इसमें आराम से मिल जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे सेटिंग में गए हैं, सेटिंग खोलने के बाद में एक कनेक्शन में गए हुए हैं और कनेक्शन में मोबाइल हॉट स्पॉट एंड टेथरिंग, इसको हम ओपन करेंगे। ठीक है दोस्तों, अगर जो पहले से आप सेटिंग किए हुए तो यहाँ पे देख रहे हैं कॉर्नर में ये जो है यहाँ पे ऑन कर सकते हैं, और नहीं तो इसको अभी ये फ़िलहाल अभी आप है, ये जो ब्लूटूथ वाला मैं बताया था यहाँ से था, लेकिन वो कुछ समझने में बहुत लोगों को कन्फ्यूजन हो रही थी, तो नहीं समझ पा रहे थे। मैं सोचा वाईफाई का एक वीडियो बना देता हूँ आप लोगों के लिए। तो आइए देखते हैं, इसको मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। अगर जो सेट किए हो तो यहाँ से डायरेक्ट ऑन कर सकते हैं, अगर जो सेट नहीं किए हुए हैं तो यहाँ पे भी कहीं पे भी क्लिक कीजिए, ओपन हो जाएगा। ठीक है, अभी ये करना क्या है, इसको ऑन कर देते हैं दोस्तों। जब ऑन करेंगे तो अगर जो आप पहली बार खोल रहे हैं तो इसे जब ऑन करेंगे तो आपका हॉट स्पॉट आपका स्क्रीन में ऑन हो जाएगा। जो यहाँ पे आप देखेंगे ये जो है देख रहे हैं नीचे टेथरिंग और हॉटस्पॉट एक्टिव, तो वो एक्टिव हो गया है। और अगर जो आप पासवर्ड नहीं डाले हुए हैं तो आप अपने मोबाइल को डेटा को ऑन करेंगे तो कोई भी आपका मोबाइल में कनेक्ट करेगा तो उसमें वाईफाई एंड्रॉयड लिख के आएगा या नाम डाले हैं। जैसे मैं सिंह डाला हूँ तो मेरा सिंह आता है, मेरा नाम परमात्मा सिंह है, इसके लिए मैं थोड़ा ज़्यादा करके सिंह डाल के रखा हुआ हूँ डिवाइस का नाम। तो आप कोई भी नाम यूज़र नेम डाल सकते हैं। अगर यूज़र नेम नहीं डालेंगे, पासवर्ड नहीं डालेंगे तो भी पकड़ेगा। तो देख रहे हैं नीचे सबसे थर्ड नंबर में लिखा हुआ है connect to Singh by entering the triple A लिखा हुआ है, one two three four five as the password. तो क्या है, अभी मेरा डिवाइस, अभी आप मैं जब ऑन करता हूँ तो मेरे डिवाइस का नाम दिखाता है सिंह, ठीक है। और सिंह में मैं ट्रिपल इसका पासवर्ड डाला हूँ triple A one two three four five. जैसा कि मैं आप लोगों को ये एग्जांपल के लिए दे रखा है। तो जब ये आप नए नए हॉटस्पॉट को यहाँ से जब बैक जाते हैं, हॉटस्पॉट में अभी ऑन है, जब यहाँ से आप जब इंटरिंग करेंगे, जब इसको ऑन करेंगे और उसके बाद में जब अपना डेटा ऑन करके जब सर्च कराएंगे डायरेक्ट पकड़ लेगा। तो उसमें होगा क्या, पासवर्ड अगर जो नहीं डाले हुए हैं तो कोई कोई डिवाइस में ऑटोमेटिक वो पासवर्ड कुछ होता है तो वहाँ पे जाएंगे आप तो थर्ड नंबर पे जो तीन नंबर है जो सबसे नीचे है, तो यहाँ पे देख रहे हैं ब्लू लाइन में triple A one two three है, वो एंड्रॉयड का ऑटोमेटिक कुछ सब पासवर्ड रहेगा, वो सेम चीज़ उसमें देख के आप डाल सकते हैं, दूसरे मोबाइल में कैच कर लेगा। कोई कोई मोबाइल में क्या होता है बिना पासवर्ड का ऑन हो जाता है। तो उसमें यहाँ पे देखिए सिंह के नीचे जो पासवर्ड लिखा हुआ है, मैं triple A one two three दिखा रहा है, सब मोबाइल में शो करेगा। तो यहाँ पे अगर जो ब्लैंक है, अगर पासवर्ड नहीं मांग रहा है तो यहाँ पे जाके आपको पासवर्ड इंटर कर दीजिए, सेव कर सेव करेंगे हो जाएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे है ट्रिपल ए लिखा हुआ है, डन कर दीजिए, मैं कुछ चेंज नहीं किया, सेव कर देंगे तो यहाँ पे पासवर्ड हो जाएगा। अगर जो नहीं है तो उसमें पासवर्ड डालना ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी मोबाइल पे आपको वाईफाई सर्च करेगा और आपका मोबाइल कनेक्ट करेगा तो उसमें आपको दिक्कत हो जाएगी, आपका मोबाइल भी स्लो हो जाएगा और आपका डाटा भी हैक कर लेगा। तो फिर अगर जो कुछ कम एम बी एम बी है, एम बी डाल के रखे हैं, कम डेटा है तो आपका फटाक से फिनिश हो जाएगा डेटा और पैसा कटने का डर रहेगा। तो पासवर्ड रख के चलाएँ। उसके बाद में बहुत आसानी से आप यूज़ कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों आप समझ गए होंगे। देखिए एक बार मैं फिर जाता हूँ बैक, आपको दिखाता हूँ। देखिए अपने मोबाइल सेटिंग में जाइए, मोबाइल सेटिंग में जा कर के कनेक्शन में जाइए, या कहीं पे भी है किसी में मोर नेटवर्क है वहाँ पे जाइए, मोबाइल हॉटस्पॉट एंड टेथरिंग को ढूंढिए अपने सेटिंग में, वहाँ पे जाके क्लिक कीजिए। ऐसा क्लिक करने के बाद में फिर हॉटस्पॉट पे आएगा, इसको क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे इसको ऑन करके रखिए। ऑन करके रखेंगे, जैसे ही हम सर्च करेंगे दूसरे मोबाइल से वाईफाई वहाँ पे कनेक्ट करता है। तो ये बहुत ही आसानी से आप एंट्री करके और इसको देख के चला सकते हैं। और किसी को भी सेट कराएंगे, कोई भी मोबाइल डिवाइस को सर्च करा के इसको पासवर्ड डाल दीजिए। अगर जो पासवर्ड ऑटोमेटिक आता है, हम नहीं भी डाल पाते हैं तो भी अगर जो है तो तीन नंबर में ये जाके और ये ऐसा देख रहे हैं ना, जो मेरा one triple one one two three four five लिखा, उसी जगह में आपका एंड्रॉइड का ऑटोमेटिक वो पासवर्ड रहेगा। अपने हिसाब से एंड्रॉइड आपको उसमें सेट करके रखेगा वहाँ पे। और चेंज करने के लिए यहाँ पे इसको क्लिक कर सकते हैं पासवर्ड को और सेव कर दीजिए, दूसरा भी पासवर्ड डाल सकते हैं। तो ऐसा करके दोस्तों आप अपने मोबाइल को wifi बना सकते हैं और आसानी से इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसा करता हूँ दोस्तों, मैं समझाने में आपको कामयाब रहा। अगर जो कभी कुछ समझ में नहीं आया तो कमेंट में ज़रूर दीजिए, मैं कभी भी किसी का रिप्लाई दिए हुए नहीं छोड़ता हूँ। तो नमस्कार दोस्तों, आज के लिए हमारा वीडियो बस इतना ही।